तो मैं JKSET LASET NTA NET paper two education की सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है, हम डिस्कस कर रहे हैं educationalthinkers and their contribution to education. आज जो हमारा इसमें है दूसरा एजुकेशनल थिंकर है वो है Rabindranath Tagore। इससे पहले हमने डिस्कस किया था स्वामी विवेकानंद का। अगर आप में से किसी ने अभी तक स्वामी विवेकानंद की कंट्रीब्यूशन और उसकी फिलासफी का जो वीडियो हमने डिस्कस किया था वो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको प्लेलिस्ट में वो वीडियो मिल जाएगा। उसके अलावा अब तक के सारे वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे जहां पर Education paper 2 के नाम का लिस्ट है। इसके अलावा पेपर 1 भी हम डिस्कस कर रहे हैं जिस-, जिसमें हम आज सिक्स्थ यूनिट डिस्कस कर रहे हैं। अब तक के सारे वीडियोस पेपर 1 के भी आपको मिलेंगे प्लेलिस्ट में, जहां पे JKSET LASET NTA NET के नाम का एक लिस्ट है। उसके अलावा उन सारे यूनिट्स की पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। अगर किसी ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आज ज्वाइन कीजिए और वहां से वो पीडीएफ फाइल्स देख लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों Rabindranath Tagore एक मशहूर पर्सनैलिटी है जो आप सब जानते हैं, इंडियन पर्सनैलिटी है ये। इनका जो जन्म हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में हुआ था। ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन में नहीं आता है। उसके बाद हम आगे जानते हैं इसके जो फादर थे उसका नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। Rabindranath Tagore के फादर का नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। याद रहे तो अच्छी बात है, ना रहे तो फिर भी अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से। तो आगे हम चलते हैं। जो Rabindranath Tagore है ये बहुत ही मशहूर पर्सनालिटी है, जो मैंने पहले ही कहा। लेकिन मशहूर क्यों हुई है? वो मशहूर इसलिए हुए थे क्योंकि वो बहुत ही अच्छे राइटर भी थे। फिलासफर के साथ साथ वो बहुत ही अच्छे राइटर थे। वो स्टोरीज़ लिखते थे, वो नावल्स लिखते थे, वो पोएम्स भी लिखते थे और उसके साथ साथ वो एक बहुत बड़े फिलासफर भी थे। और फिलासफर के साथ साथ वो एक अच्छे पेंटर भी थे। इतने सारे क्वालिटीज़ थी उस Rabindranath Tagore में, इसलिए वो बहुत ज़्यादा मशहूर हुए थे। न सिर्फ इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा मशहूर हुए थे। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है अबाउट Rabindranath Tagore, वह क्या है कि उसको लोगों ने एक लक़ब दिया था, एक नाम दिया था कि उसको कहा जाता था गुरुदेव। गुरुदेव के नाम से वो बहुत ही मशहूर हुए थे। तो याद रखिए गुरुदेव क्वेश्चन में कभी आता है कि गुरुदेव किसका टाइटल था, वो Rabindranath Tagore का टाइटल था। दोस्तों यह भी आपको पता होगा कि Rabindranath Tagore ने नोबेल प्राइज़ अवार्ड विन किया था, किस पर? लिटरेचर पर। लिटरेचर के फील्ड में Rabindranath Tagore ने नोबेल प्राइज़ हासिल कर लिया था। कब हासिल किया था? नवंबर 1913 में उसने ये नोबेल प्राइज़ हासिल किया था फॉर लिटरेचर। किस पर? उसने कौन सी बुक लिखी थी, कौन सी फेमस बुक उसकी थी जिस पर उसको नोबेल प्राइज़ मिला था? उसका नाम है गीतांजलि। ये आप सब जानते होंगे।
और इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट बात आपको याद रखनी है कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर है, इसने अपना खुद का एक स्कूल बनाया था। उस स्कूल का नाम उस था, उसका नाम था कला भावना। वहाँ पर वो क्या काम करते थे? आर्ट और म्यूज़िक का काम करते थे, यानी वहाँ पर वो आर्ट और म्यूज़िक पढ़ा रहे थे। उस स्कूल का नाम क्या था? कला भावना। आज वो सिर्फ स्कूल नहीं है, आज वो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। दोस्तों ये उसका एस्टेब्लिशमेंट कब किया था उसने? 22 सितंबर 1921 में किया था। और आज उसका नाम कला भावना नहीं है, आज क्या है उस स्कूल का नाम? विश्व भारती यूनिवर्सिटी, जो कि वेस्ट बंगाल में है। आप में से बहुत सारे जानते होंगे। विश्व भारती यूनिवर्सिटी, उसका पहला नाम क्या था? कला भावना। किसके लिए उन्होंने एस्टेब्लिश किया था इस स्कूल को? फॉर म्यूज़िक एंड आर्ट। इस पॉइंट को आप याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम चलते हैं उसकी फिलासफी पर। फिलासफी ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर, क्या फिलासफी उसकी रही है? दोस्तों उनको आइडियल फिलासफर भी कहा जाता है, उनको नेचुरलिस्ट भी कहा जाता है, प्रैग्मेटिज्म के भी वो प्रोपोनेंट थे, प्रैग्मेटिस्ट भी उनको कहा जाता है, इंडिविजुअलिज्म के भी वो प्रोपोनेंट थे। टैगोर ने कहा था every individual is different from another and everyone is unique. ये एक इंपॉर्टेंट बात कही है, उसके रिलेटेड आपको ये याद रखना है कि ये किसने कहा था कि every individual is different from another, हर एक पर्सन बाकियों से अलहदा होता है, यूनिक होता है, यानी हर एक पर्सन में कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो दूसरे में नहीं होता है, हर एक में कुछ ना कुछ खसूसियत होती है, कुछ ना कुछ क्वालिटी होती है। ये रविंद्रनाथ टैगोर का मानना था। इसके अलावा उसने कहा था कि जो गॉड है, गॉड इमोर्टल एग्जिस्टेंस है, यानी ऐसी एग्जिस्टेंस है, ऐसा वजूद है गॉड का कि जो कभी ख़त्म नहीं होता है, जो हमेशा के लिए रहने वाला है। Rabindranath Tagore strongly favoured social reforms. Social reform पर रविंद्रनाथ टैगोर बहुत ज़्यादा जोर देते थे, यानी कोशिश करते थे कि सोसाइटी में जो भी बुराइयां हैं या जो भी मिसलीडिंग एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको ठीक किया जाए, यानी सोसाइटी को रिफॉर्म किया जाए। National and communal integration, national integration और कम्युनल इंटीग्रेशन पर उसने जोर दिया है। वो चाहते थे कि कंट्री में या वर्ल्ड में जो मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ होती हैं, अलग अलग ग्रुप्स होते हैं, उनमें इंटीग्रेशन आ जाए, यानी उनमें डिफ्रेंशिएशन नहीं होनी चाहिए, उनमें भेदभाव नहीं होना चाहिए, इंटीग्रेशन आनी चाहिए। इस पर भी उन्होंने बहुत काम किया है।
और ख़ास तौर पर जो कि हिंदुस्तान में मशहूर है उसके ख़िलाफ़ भी उन्होंने बहुत ज़्यादा कहा है, यानी उसके ख़िलाफ़ भी वो थे। वो क्या है? वो है अनटचेबिलिटी। अनटचेबिलिटी के अपोजिट भी वो थे, यानी वो कहते थे कि इसको ख़त्म करो, ये बहुत ही बड़ी बुरी चीज़ है हिंदुस्तान में। उसके अलावा उसने कहा कि child should enjoy complete freedom to develop according to his nature, क्योंकि पहले ही हमने कहा कि वो नेचुरलिज्म भी थे, प्रैग्मेटिज्म भी थे, आइडियलिस्ट भी थे। यहाँ उसने कहा कि चाइल्ड को आप कंप्लीट फ्रीडम दो, जब आप चाइल्ड को एक कंप्लीट फ्रीडम देंगे तभी वो अच्छे से ज्ञान कर पाएगा, अच्छे से नॉलेज हासिल कर पाएगा और अच्छे से उसकी ग्रोथ हो जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट बात याद रखिए अबाउट रविंद्रनाथ टैगोर कि क्या कहा उसने अबाउट चिल्ड्रन कि उसको कंप्लीट फ्रीडम देना चाहिए। Nature is an effective and powerful teacher of child, ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि उसने कहा कि नेचर ही एक ऐसा टीचर है और बेस्ट और पावरफुल टीचर है एक चाइल्ड के लिए, यानी जो चाइल्ड नेचर से सीख लेगा वो और किसी से वो नहीं सीख सकता है। नेचर ही सबसे बेस्ट टीचर है, नेचर से एक चाइल्ड बहुत कुछ सीख लेता है। आप उसको फ्रीडम दे दो, वो खुद नेचर में जाकर चीज़ें सीख जाएगा। उसके बाद ये कुछ चीज़ें हैं उसकी फिलॉसफी से रिलेटेड मेन मेन चीज़ें यहाँ पर, इन पर हम एक नज़र डालते हैं। एज एन इंडिविजुअलिस्ट, पहले ही हमने कहा कि रविंद्रनाथ टैगोर एक इंडिविजुअलिस्ट भी थे। किस तरह से वो इंडिविजुअलिस्ट थे, यहाँ पर देखिए, he believed in giving right type of freedom to an individual, कि वो कहते थे कि एक इंडिविजुअल को आप सही से फ्रीडम दे दो, एक कंप्लीट फ्रीडम दे दो, तो इस हिसाब से उसे कहा जाता है कि वो एक इंडिविजुअलिस्ट थे। दूसरा पॉइंट एज एन आइडियलिस्ट, यानी आइडियलिस्ट के पर्सपेक्टिव से उसका नज़रिया हम देखते हैं। He believed that a man should live for ultimate truth which liberates us from the cycle of rebirth, यानी रविंद्रनाथ टैगोर का ये मानना था एक पर्सन या एक मैन को अल्टीमेट ट्रुथ के बारे में सोचना चाहिए, यानी इस हिसाब से वो आइडियलिस्ट थे। वो कहते थे कि जब तक एक पर्सन अल्टीमेट ट्रुथ न हासिल कर ले, अल्टीमेट ट्रुथ के बारे में न जान सके, तब तक उसको ये जो साइकिल ऑफ रिबर्थ है, यानी जो कि हिंदू मज़हब में है, जिसको वो कहते हैं कि मरने के बाद वो फिर उनको रिजन्म होता है, यानी दोबारा वो पैदा होते हैं, कोई और जन्म वो लेते हैं, उसके बाद वो जब वो मरते हैं और फिर उनका जन्म होता है, उसको वो कहते हैं साइकिल ऑफ रिबर्थ। और रविंद्रनाथ टैगोर का ये मानना है कि अगर किसी पर्सन को ये साइकिल ऑफ रिबर्थ ख़त्म करना है, यानी उसको नहीं आना है बार बार इस दुनिया में, तो उसके लिए उसको अल्टीमेट ट्रूथ हासिल करना है, यानी सही गॉड को उसको पहचानना है। तो इस हिसाब से वो आइडियलिस्ट भी थे। उसके बाद एज ए स्पिरिचुअलिस्ट, यानी एज ए स्पिरिचुअलिस्ट के पर्सपेक्टिव से क्या आइडियोलॉजी थी उसकी, वो कैसे थे। He believed that every individual should try to attain perfection. उसका कहना था कि हर एक इंडिविजुअल को कोशिश करनी है ताकि उसको परफेक्शन मिल जाए, ताकि वो मुकम्मल इंसान बन जाए। इसके लिए उसको मेहनत करनी है, कोशिश करनी है। तो इस हिसाब से वो एक स्पिरिचुअलिस्ट भी थे। एज ए ह्यूमनिस्ट, यानी Rabindranath Tagore as a humanist भी थे। ह्यूमनिस्ट, एज ए ह्यूमनिस्ट उनकी क्या फिलासफी थी? उसने बहुत ज़्यादा जोर दिया था ब्रदरहुड पर, जो अभी हमने ऊपर कहा कि उसने कहा कि कम्युनल इंटीग्रेशन और नेशनल इंटीग्रेशन, यानी अलग अलग ग्रुप्स जो हैं, अलग अलग कम्युनिटी जो है, मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं कंट्री में या स्टेट में, तो उनको इंटीग्रेशन होना चाहिए, उनको आपस में डिफ्रेंशिएट नहीं करना चाहिए, वो उनको ब्रदरहुड होना चाहिए। Having faith in fundamental unity of mankind, यानी यानी जो भी मैनकाइंड है उनमें यूनिटी के बारे में वो बात करता था कि वो आपस में मिलजुल कर रहेंगे। तो इस हिसाब से वो उनको कहा जाता है कि वो एक ह्यूमनिस्ट भी थे। उसके बाद एज ए नेचुरलिस्ट, पहले भी हमने कि वो एक नेचुरलिस्ट भी थे। किस हिसाब से वो नेचुरलिस्ट थे, यहाँ पर देखिए, he considered nature as a great teacher. अभी जो हमने बात की, उसने कहा कि एक चाइल्ड के लिए सबसे बेस्ट टीचर क्या है, नेचर है। तो जब उसने कहा कि नेचर ही सबसे बेस्ट टीचर है, तो उसको कहा जाता है कि वो नेचुरलिस्ट है, इस हिसाब से भी। उसके बाद एज ए वेदांतिस्ट, यानी वैदिक फिलासफी को भी वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते थे। क्या कहा उसने, he had a firm belief in philosophy of Veda. जो वेदास में कहा जाता है वैदिक फिलासफी है, उस पर वो बहुत ज़्यादा बिलीव करते थे। उसका अक्सर ये कहना था I am Brahma, यानी वो अक्सर ये कहते थे कि मैं ब्रह्मा हूँ, यानी इन शॉर्ट हम कहेंगे कि वो वेदास पर बहुत ज़्यादा बिलीव करता था। Education philosophy of Tagore, अब Education से रिलेटेड उसकी क्या फिलासफी है इसको हम यहाँ पर देखते हैं। हारमोनी विद ऑल थिंग्स, उसने कहा कि हर एक चीज़ के साथ हारमोनी होनी चाहिए, यानी हर एक चीज़ के बारे में जानना चाहिए। Tagore's philosophy of education is based on naturalism, पहले भी हमने कहा ह्यूमनिज्म, इंटरनेशनलिज्म एंड आइडियलिज्म, इसके बारे में हमने बात की है। Harmony with all things means harmony with nature. Rabindranath Tagore का कहना था कि जब आप हर एक चीज़ से हारमोनियम हो जाएंगे, हर एक चीज़ से वाकिफ़ हो जाएंगे, तो इसका मतलब यह है कि आप नेचर से हारमोनियम हो जाएंगे, नेचर से आप वाकिफ़ हो जाएंगे, नेचर को आप पहचान पहचानोगे। जब आप हर एक चीज़ के बारे में जान लोगे, हर एक चीज़ के बारे में पढ़ोगे, तो इसका मतलब यह है कि आपने नेचर के बारे में पढ़ा। और जितना आप ज़्यादा चीज़ों के बारे में समझेंगे उतना ही आप अल्टीमेट ट्रूथ की ओर चलेंगे। दूसरा पॉइंट उसने कहा कि प्रिंसिपल ऑफ फ्रीडम, उसने कहा कि फ्रीडम देना चाहिए। अभी हमने बात की कि कंप्लीट फ्रीडम की बात उसने की।
और अगला point, principle of creative self expression. उसने कहा कि सेल्फ एक्सप्रेशन यानी बच्चों में सेल्फ एक्सप्रेशन होना चाहिए, यानी उनको आप ऐसा माहौल प्रोवाइड करो कि वो खुद को एक्सप्रेस कर पाएंगे, यानी जो उनके अंदर है उसको वो ज़ाहिर कर पाएंगे। उनको ऐसा मौका मिल जाना चाहिए ताकि वो खुद के अंदर की सलाहियत को बाहर ले आएंगे। उसके बाद active communication with nature and man. उसने कहा कि नेचर के साथ और मैन के साथ एक एक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए। जो भी पर्सन है उनको अपने नेचर, उनका एनवायरनमेंट है उसके साथ उनको एक बेहतरीन कम्युनिकेशन होना चाहिए, एक बेहतरीन इंटरेक्शन उनके साथ होना चाहिए। मदर टंग पर भी उसने ज़्यादा जोर दिया है कि Education उतना ही बेटर रहेगा जितना आप उसको अपनी मदर टंग में प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद child should be given full freedom. इसके बारे में हमने पहले भी बात की है कि चाइल्ड को आप पूरी फ्रीडम दीजिए ताकि वो नेचर में ताकि वो नेचर में जाकर खुद ही चीज़ों को सीख लेगा। For social service child should be given opportunity for social contact. उसने कहा कि सोशल सर्विस के लिए आप चाइल्ड को मौका दीजिए, उसको आप अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कीजिए ताकि वो सोसाइटी के बारे में पढ़े और सोसाइटी के बारे में वो एक्ट करे। उसको ऐसा मौका प्रोवाइड करना चाहिए, उसको ऐसी ट्रेनिंग मिल जानी चाहिए। Child should not be compelled to acquire bookish knowledge. इस पर उसने कहा कि चाइल्ड को आप सिर्फ बुकिश नॉलेज मत दो, उसको बाय नेचर सीखने दो, उसको बाय एक्टिविटीज़ सीखने दो, यानी सिर्फ बुकिश नॉलेज काम नहीं आएगी, ये कहना था Rabindranath Tagore का। उसके बाद मीनिंग ऑफ Education, यानी अकॉर्डिंग टू Rabindranath Tagore Education का मतलब क्या है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखिए। That Education is highest which not only imparts information and knowledge to us but also promotes love and fellow feeling between us and other living beings of the world. इस बात को समझे, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर की है। और ये जो कोटेशन होती है इसको भी आप याद रखिए, मेन मेन पॉइंट्स, क्योंकि एग्जाम में कभी कभी ये सारे कोटेशन आ जाती है और वहाँ पे दो चार थिंकर्स का नाम दिया हुआ होता है और आपसे कहा जाता है कि बोले कि इस स्टेटमेंट को किस थिंकर ने दिया है, किस फिलासफर ने ये स्टेटमेंट कहा है, तो इनको भी आप याद रखें। अगर पूरा आप याद नहीं भी रख सकते हो लेकिन मेन मेन चीज़ें आपको याद रखना होगा ताकि आप एग्ज़ाम के दिन इस स्टेटमेंट को पहचान सकते हो कि ये स्टेटमेंट किससे रिलेटेड है, किसके बारे में ये हो सकता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि इसमें उसने क्या कहा है। उसने कहा कि वो Education नहीं है जिसमें आप सिर्फ इंफॉर्मेशन गेन करते हो या आपके पास कोई नॉलेज आती है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा डिग्रियां हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है आपके पास, आप हर एक चीज़ के बारे में हर एक पॉइंट जानते हो, लेकिन इसको सही Education हम नहीं कहेंगे। किसने कहा है? Rabindranath Tagore। तो फिर किसको Education कहेंगे? ना डिग्री को Education कहेंगे, ना इन्फॉर्मेशन, ना नॉलेज को Education कहेंगे। Education किसको कहेंगे? उसने कहा Education हम उसको कहेंगे।
जो लोगों को आपस में प्यार और मोहब्बत बढ़ा दे, जो लोगों को ये सिखाए कि किस तरह से बाकी लोगों के साथ अच्छे रिलेशन कायम किए जा सकते हैं, उनके साथ अच्छा ताल्लुक़ बनाया जा सकता है, जिसके इंसान में ये चीज़ आएगी, जो इंसान किसी दूसरे के साथ अच्छाई करे, किसी दूसरे के साथ अच्छे ताल्लुकात क्रिएट करे, किसी दूसरे के साथ बेहतरीन तरीके से बात कर सकता है, उनको कभी काम भी आ सकता है, तो उसको हम कहेंगे कि उसके पास Education है। अगर किसी के पास चाहे कितनी भी नॉलेज है, कितनी भी इंफॉर्मेशन है, लेकिन उसके दिल में किसी के लिए मोहब्बत नहीं है, उसके दिल में किसी पर्सन के बारे में हमदर्दी नहीं है, उसके दिल में किसी पर्सन के साथ अच्छे रिलेशनशिप नहीं है, तो हम कहेंगे कि उसके पास बिल्कुल भी Education नहीं है। ये किसने कहा था? Rabindranath Tagore ने। तो इन शॉर्ट आप याद रखिए, Rabindranath Tagore ने कहा था कि Education वो है जो एक पर्सन को इस लायक बना दे कि वो बाकी, अ, लिविंग बींग्स जो हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात बनाए, उनके साथ अच्छे रिलेशनशिप बनाए। सिर्फ इंफॉर्मेशन गेन करना, सिर्फ जानकारी हासिल करना Education नहीं होती है। उसके बाद, अ, एम्स ऑफ Education कि क्या क्या एम्स होने चाहिए Education के अकॉर्डिंग टू Rabindranath Tagore। Main main चीज़ें यहाँ पर है कि फिजिकल डेवलपमेंट, हर एक पर्सन में फिजिकल डेवलपमेंट होना चाहिए, इंटेलेक्चुअल भी डेवलपमेंट होना चाहिए, ये ज़रूरी बात है, मॉरल डेवलपमेंट होना चाहिए, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी होना चाहिए। इसके साथ उसने कहा कि इंटरनेशनल ब्रदरहुड, इस पर उसने बहुत ज़्यादा जोर दिया है। इंटरनेशनल ब्रदरहुड, कम्युनिटी इंटीग्रेशन, यानी इस चीज़ पर उसने बहुत ज़्यादा जोर दिया है कि भेदभाव नहीं होना चाहिए, आपस में प्यार मोहब्बत होना चाहिए, ब्रदरहुड होना चाहिए। ये एक कीवर्ड है, अगर आप इसको याद रखेंगे तो आपको हमेशा Rabindranath Tagore याद रहेगा कि ब्रदरहुड, इंटीग्रेशन, इस चीज़ पर बात किसने की है? Rabindranath Tagore ने। उसके बाद Education for fullness, that is making child full और कंप्लीट। Education का एम होना चाहिए कि एक चाइल्ड को वो कंप्लीट बनाए और फुल बनाए, हर एक से उसके अंदर डेवलपमेंट होनी चाहिए। इसलिए उसने कहा कि physical development, intellectual development, moral development, spiritual development, ये सारे चीज़ें जब होंगी तभी तो एक पर्सन फुली डेवलप होगा या कंप्लीट डेवलपमेंट उसके अंदर आ जाएगी। उसके बाद डिसिप्लिन, इतना आपने पढ़ा है इस के बारे में, तो डिसिप्लिन के बारे में आपको खुद ही अंडरस्टैंड हो गया होगा कि किस तरह का डिसिप्लिन उसने कहा होगा। तो, तो यहाँ पर देख लीजिए, an education institution is an open house. उसने कहा कि ये ओपन हाउस होना चाहिए। सिंपल सी बात यही है कि अभी तक तो हम जो बात कर रहे थे कि उसने कहा कि Education नेचर नेचुरल एनवायरनमेंट में होना चाहिए, कंप्लीट फ्रीडम होना चाहिए, तो सिंपल सी बात यह है। तो इसने यहाँ पे कहा तो ये भी तो वही हुआ कि an open house education institute, यानी जो स्कूल है, जो इंस्टीट्यूट है, ये एक ओपन हाउस होना चाहिए। इसमें एक बच्चे को आप कैद नहीं कर सकते हो।
जहाँ पर जिस इंस्टीट्यूशन में या जिस स्कूल में बच्चों को एक कैद खाने की तरफ रखा जाता है, पाबंदी के साथ उनको बंधा हुआ रखा जाता है, तो वहाँ पर वो सही Education नहीं प्रोवाइड करेंगे, वहाँ पर वो बच्चे नहीं सीख पाएंगे अकॉर्डिंग टू रविन्द्रनाथ टैगोर। तो उसका क्या कहना है कि कंप्लीट फ्रीडम होना चाहिए। In which students and teachers are one, यानी स्टूडेंट्स और टीचर्स ये एक ही हैं, इनमें फ़र्क नहीं होना चाहिए। They must live their compact life together. The education institute must not be dead cage. ये जो Education इंस्टीट्यूट है ये डेड केज यानी ये एक जेल खाना नहीं होना चाहिए, ये एक ओपन हाउस होना चाहिए। मेन कंसेप्ट इसका यही है। करिकुलम की बात करेंगे, according to Rabindranath Tagore, Tagore was in favour of comprehensive curriculum. Comprehensive का मतलब जिसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें आ जाती है। उसने कहा कि ऐसी चीज़ें आप करिकुलम में शामिल कर दो which should satisfy child's aesthetic. उसने कहा कि चाइल्ड्स की एस्थेटिक और क्रिएटिविटी और स्पिरिचुअल और वोकेशनल नीड्स पूरी होनी चाहिए। चाइल्ड के अंदर जो बेहतरी है, खूबसूरती है, उसके अंदर जो नेक ख्यालात है वो भी आना चाहिए, उसके अंदर क्रिएटिविटी भी आनी चाहिए कि वो नए नए चीज़ें को क्रिएट करे, उसके अंदर स्पिरिचुअल डेवलपमेंट भी होना चाहिए, उसके अंदर वोकेशनल जो नीड होता है वो भी उसके अंदर, अ, पूरी होना चाहिए, यानी उसके अंदर कुछ स्किल्स भी ऐसी होनी चाहिए जिसके ज़रिए वो बाद में कुछ रोज़गार कमा सके, अ, उसकी जो वोकेशनल नीड है वो भी फुलफिल होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं methods of teaching. According to Rabindranath Tagore किस तरह के टीचिंग मेथड्स होने चाहिए। उसने कहा टीचिंग वाइल वॉकिंग, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है according to Rabindranath Tagore related to methods of teaching. उसने कहा कि टीचिंग वाइल वॉकिंग, कि बच्चों को आप पढ़ा दीजिए चलते चलते। इसका क्या मतलब है? उसने कहा कि बच्चों को एक जगह बिठाकर पूरे, अ, दिन में, जो कि आम तौर पर स्कूल में रुझान है, उसने कहा कि इस तरह से बच्चों को सही से नॉलेज नहीं मिलती है। सुबह बच्चे स्कूल में जाते हैं नौ बजे या दस बजे क्लास में बैठते हैं और फिर तीन बजे या चार बजे उनको छुट्टी मिल जाती है। तब तक वो जहाँ पर सुबह बैठते हैं और तीन बजे तक या चार बजे तक वो एक ही जगह पर बैठते हैं। उसने कहा कि ये Education नहीं है, उनको वॉकिंग होना चाहिए, उनको एक्टिविटी कराइए, इनको चलते चलते आप सिखाइए, इससे वो ज़्यादा एक्टिव रहेंगे, उनका माइंड भी ज़्यादा एक्टिव रहेगा और वो पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देंगे। अगर बच्चे एक ही जगह पर स्टिल बैठे रहेंगे तो उनका माइंड उतना एक्टिव नहीं रहता है, वो लेज़ी बन जाते हैं, उनके अंदर सही से नॉलेज गेन नहीं हो सकती है। ये कहना है रविन्द्रनाथ टैगोर का। उसके अलावा उसने कहा कि डिस्कशन मेथड भी यूज़ कीजिए आप, एक्टिविटी मेथड के वो भी इसी का पार्ट आता है।
उसके बाद उसने कहा कि रोल ऑफ टीचर क्या है। रोल ऑफ टीचर भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है, इसको भी आप देख लीजिए। A teacher can never truly teach, ये कि बहुत ही मशहूर कोटेशन है रविन्द्रनाथ टैगोर की, अक्सर इसको कोट किया जाता है बहुत सारे प्लेसेस पर। यहाँ पर आप देख लीजिए और इसको याद भी रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोट है related to Rabindranath Tagore. A teacher can never truly teach, तब तक कोई टीचर सही से नहीं पढ़ा सकता है unless he is still learning himself, जब तक कि वो खुद भी नहीं सीख रहा होगा। यानी जो टीचर खुद नहीं सीखता है, खुद नहीं नॉलेज हासिल करता है, वो दूसरों को नहीं पढ़ा सकता है। यानी इन शॉर्ट हम कहेंगे कि इसका मतलब यह है कि टीचर को खुद भी प्रिपेयर होना चाहिए। जब तक कि टीचर पहले खुद टॉपिक तैयार न करे, खुद टॉपिक के बारे में पढ़े, उसके बारे में नॉलेज हासिल करे, तब तक वो अपने बच्चों को उस टॉपिक के बारे में सही से नॉलेज नहीं प्रोवाइड कर सकता है। कुछ टीचर्स ऐसे भी होते थे, आजकल तो ऐसा नहीं है, लेकिन पुराने ज़माने में ऐसे होते थे कि टीचर्स आते थे घर में, वो प्रिपरेशन नहीं करते थे, क्लास में आए वहीं से बुक उठाते हैं और बच्चों को लेक्चर देते हैं, लेकिन वो तरीका सही नहीं है। टीचर को क्लास में जाने से पहले लेक्चर तैयार करना है, टॉपिक तैयार करना है, यानी हम कहेंगे कि पहले उसको डीप नॉलेज होनी चाहिए उस टॉपिक पर, खुद उसको पढ़ना है। जिस दिन टीचर ने खुद सीखना बंद कर दिया उस दिन उसकी टीचिंग भी बंद होनी चाहिए, यानी वो बच्चों को नहीं पढ़ा सकता है जब तक कि वो पहले खुद ना पढ़े। ये मेन कॉन्सेप्ट है इस स्टेटमेंट का। He also says the first important lesson for children would be that of improvisation. उसने कहा कि सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट चीज़ है बच्चों के लिए वो क्या है, इम्प्रोवाइजेशन, यानी इम्प्रूव करना। दिन ब दिन बच्चों में इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। वो हर दिन अगर वो सेम रहेंगे तो वो Education नहीं होगी, उनके अंदर इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। They should be provided constant opportunities to explore their capacities. ये बात पहले भी हमने कही, जहाँ पर हमने कहा कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा कि सेल्फ एक्सप्रेशन का मौका देना चाहिए। जब आप बच्चों को सेल्फ एक्सप्रेशन का मौका देंगे, यानी उनके अंदर जो भी सलाहियत हैं, जो भी स्किल्स है, वो उसको बाहर लाएंगे, उनको जब वो ऐसा मौका होगा तो तभी तो उनके अंदर जो छुपी हुई सलाहियत हैं उनको ग्रोथ करने का मौका मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी उसने यही कहा है कि they should be provided constant opportunities to explore this capacities, यानी उनके अंदर जो कैपेसिटीज़ है उसको एक्सप्लोर करना, उसको खोज निकालना, उन उसके लिए उनको मौका प्रोवाइड करना चाहिए। किसके ज़रिए करेंगे? थ्रू सरप्राइज ऑफ अचीवमेंट्स, यानी जब उनको अचीवमेंट मिलेगा और जब अचीवमेंट के बाद उनको सरप्राइज भी मिलेंगे तो इससे उनके अंदर जो सलाहियतें हैं, उनके अंदर जो कैपेसिटीज़ है, उनको ग्रोथ होने का मौका मिल जाएगा। तो ये था कुछ मेन चीज़ें अबाउट रविन्द्रनाथ टैगोर, उसकी फ़िलासफ़ी और उसकी कंट्रीब्यूशन टू Education. अब अगला जो हमारा थिंकर रहेगा वो रहेगा महात्मा गांधी। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कल। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you.